नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे तिरसठ series bearing की डायमेंशंस के बारे में, उसका आईडी, उसका ओडी और उसकी Width को कैसे हम एक इजीली ट्रिक से याद रख सकें। दोस्तों, इस वीडियो में तिरसठ सौ चार से लेके तिरसठ सौ उन्नीस तक के Bearing है जो ज्यादातर इंडस्ट्री में यूज किए जाते हैं पंप और मोटर्स में। तो आप इस वीडियो का एक स्क्रीनशॉट लेके अपने पास जरूर रखें ताकि जब भी आपको इसकी जरूरत पड़े आप इसमें उसका आईडी, ओडी और उसकी Width देख सकें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरुआत करते हैं Bearing के आईडी यानी उसके बोर साइज के बारे में। अगर हमको किसी भी Bearing नंबर्स का आईडी यानी उसका बोर साइज निकालना है तो हमको क्या करना है, Bearing नंबर के जो लास्ट डिजिट होते हैं, जैसे यहाँ पे जीरो फोर है, जीरो फाइव है और ये जीरो सिक्स है, तो हमको क्या करना है, Bearing के लास्ट डिजिट को मल्टीप्लाई कर देना है पांच के साथ, तो हमारे पास Bearing का आईडी यानी उसका बोर साइज आ जाएगा। जैसे यहाँ पे जीरो फोर को मल्टीप्लाई किया है जीरो पांच से तो ट्वेंटी, तो तिरसठ सौ चार का जो आईडी है वो है ट्वेंटी। तो ऐसे ही हम किसी भी Bearing नंबर्स या फिर तिरसठ सौ series के हैं, चाहे वो किसी भी सीरीज का है, उसके लास्ट के टू डिजिट को मल्टीप्लाई करना है पांच के साथ, तो हमारे पास उसका आईडी यानी उसका बोर साइज आ जाएगा। और यहां पे आपको तिरसठ सौ चार से लेके तिरसठ सौ उन्नीस तक के जो Bearing नंबर्स हैं उनके आईडी आपको यहां पे मिल जाएंगे। तो दोस्तों, अभी हम बात करते हैं Bearing के आउटर डायमीटर यानी उसके ओडी को हम कैसे इजीली याद रखेंगे। जो तिरसठ सौ चार से लेके तिरसठ सौ छह तक के Bearing है, अगर आपको इसका ओडी निकालना है तो हमने क्या करना है, Bearing के जो लास्ट के टू डिजिट हैं उसको मल्टीप्लाई करना है दस के साथ और उसमें प्लस कर देना है ट्वेल्व। तो ये जो Formula है ये इन तीन बियरिंग्स के ऊपर अप्लाई होगा, तो आपको Bearing का ओडी मिल जाएगा। जीरो फोर को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे दस के साथ और उसमें प्लस कर देंगे बारह, तो फिफ्टी टू जो है वो तिरसठ सौ चार Bearing का ओडी यानी उसका आउटर डायमीटर है। और उसके, उसके जो आगे के नंबर हैं जैसे तिरसठ सौ सात, तिरसठ सौ आठ और तिरसठ सौ सात से लेके तिरसठ सौ उन्नीस तक के जो Bearing नंबर्स हैं, इसमें भी एक Formula आपने अप्लाई करना है। तो वो Formula है, आपने Bearing के लास्ट टू डिजिट यानी जीरो सेवन को मल्टीप्लाई करना है दस के साथ और प्लस कर देना है उसमें दस, तो आपके पास जो डिजिट आएंगे यानी अस्सी जो आएगा वो तिरसठ सौ सात Bearing का ओडी है। तो ऐसे आप इसमें से किसी भी नंबर्स का, Bearing नंबर्स का, जैसे यहाँ पे तिरसठ सौ तेरह है, इसको तेरह को मल्टीप्लाई करना है दस के साथ और प्लस कर देना है इसमें दस, तो ये एक सौ चालीस है जो वो तिरसठ सौ तेरह Bearing का ओडी यानी उसका आउटर डायमीटर है। तो यहां पे भी आपके पास तिरसठ सौ चार से लेके तिरसठ सौ उन्नीस तक के Bearing नंबर्स के ओडी हैं। तो इस वीडियो का एक स्क्रीनशॉट लेके जरूर रखें वीडियो के लास्ट में।
दोस्तों, अभी हम बात करते हैं Bearing की Width के बारे में। तिरसठ सौ चार Bearing से स्टार्ट करते हैं। हमको सिर्फ एक Bearing की Width याद रखनी है तिरसठ सौ चार, तो हमको तिरसठ सौ चार से लेकर तिरसठ सौ उन्नीस तक की Bearing की Width हम इजीली निकाल सकेंगे। तिरसठ सौ चार Bearing की Width होती है पंद्रह एम एम। ठीक है दोस्तों, तो उसके जो आगे के Bearing है तिरसठ सौ पांच, हमने क्या करना है, पंद्रह में दो प्लस करना है तो सत्रह है तिरसठ सौ पांच की, और अगर तिरसठ सौ छह की निकालनी है तो सत्रह में हमने फिर दो प्लस करना है उन्नीस, तो ये तिरसठ सौ छह की है। तो ऐसे हम तिरसठ सौ चार से लेके तिरसठ सौ उन्नीस तक की Bearing की Width हम इजीली निकाल सकते हैं। बस हमको एक Bearing नंबर्स की Width याद रखनी है तिरसठ सौ चार की, तो इसकी जो Width होती है वो होती है पंद्रह एम एम। उसके आगे पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस, दो दो प्लस होते जा रहा है, देख लीजिए आप, तेईस, पच्चीस, सताईस, उनतीस। तो ऐसे हम इस ट्रिक से Bearing की Width भी याद रख सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको तिरसठ सौ series के तिरसठ सौ चार से लेके तिरसठ सौ उन्नीस तक के जो Bearing नंबर्स हैं उनका आईडी भी मिल जाएगा, उनका Od भी मिल जाएगा और उनकी Width भी मिल जाएगी। तो आप इस वीडियो का एक स्क्रीनशॉट लेके जरूर रखें। इस वीडियो के लास्ट में आपको स्क्रीनशॉट लेने का टाइम भी मिल जाएगा। और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching. तो अभी आप इस वीडियो का एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।